अब विल्कम्ट की राज्च फॉर्वं के फाैनली जो हमारा इंशिटीवुट लेवल राउंड है राउन वन राउंड टू राउंड धी कि यह तीनों ही राउंड्स खतम हो चुके अब जो बचा है वो बचा है राउंड इंसिट्यूट लेवल ओके यह क्या होती है उसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे कि काफे सारे स्टूरेंट्स के मन में काफे सारे सवाल रहती है जो वीडियो है इसको अब एंड तक जरू किया था तो क्या हमें फिर से अप्लाई करना पड़ेगा येस दा आंसर इस आपको फिर से अप्लाई करना पड़ेगा बेसिकली इंसिट्यूट लेवल राउंड के लिए कैसे करना है वो सब चीज़े मैं आपको बताऊंगा आप आप अच्छी तरीकी से समझ लीजिए जो मेरिक कॉलेज मेरिक लिस एक दीज करेंगा जिसके अदर उनके पास जो भी बच्छी हुई सीटस है या फिर काप राउन के लास्ट में कुछ इना अगर अपली केबल होगा उस इसमें मेरिक कॉटा होगी तो वह सारे सीट्स यहां पर खुल जाते हैं किसी बच्छे ने पर कहां पर कॉलेज के नोटिस बोट पर अब एक चीज़ मैं बता देता हूं अभी तक का जो राउंड था वो CET सेल कंडग कर रहा था अब यह जो राउंड है इनसीटीविविज है इनसीटीविणल मतलब जो कॉलज उसके लेवल का यह राउंड यह डिसाइल करेंगे सब के description u से लिए करेगा पूरा का पूरा जो राउंड है उसको नाम दिया गया इंसेटीव लेवल या आप इसको कॉलेज राउंड भी बोल सकते हो तो कॉलेज़ के responsibility क्या होती है अप्लोड करने का notice boat में notice boat कहा होती है अब कोई कॉलेज वेबसाइट नहीं होगा या फिर नहीं चलता होगा या फिर नहीं अपडेट करेगा बर इट इस यूर responsibility to visit the college and see the notice boat हां यह जो merit list होती है यह आपके portal भी अभी अवेलबल होगी बट सबसे fastest क्या होगा college का notice boat यह कब आ जागा बीस तरीक को यह जो date है बहुत सम्हाल के रखिए याद करें कि 20 तरीक को बीस एक्केस बाइस टीस चोबिस पांच दिन का आपको फिर से समय मिलेगा admission लेने के लिए अब इस राउंड में नहीं कोई college आपको all out होता है CET cell दो रहा है यह याद रख लेना है अभी तक जो round से उसमें CET cell आपको एक college दे रहा था कि यह college आपको मिल रहा है आपको admission लेना है जाओ नहीं आपे कोई document verification होगा न कुछ everything will be done by colleges only तो आपको लग रहा है तो 20 से लेकिए 24 तारिक के बीच में आपको college में जाना हो अब यहां पर होता क्या system है मैं बता देता हूँ एक detailed video हमने 2-3 बनाए हुए थे आप Google पे search करिएगा YouTube पे search करिए आपके इस प्रकार से दो वीडियो मिल जाएंगे इसको अब अच्छी तरी किसे देख लीजेगा आपके मन में जो भी सवाल होंगे वो clear हो जाएंगे ठीक है इसमें क्यों तो merit नमबर होता लेकिसे तीन colleges में अपने apply के या पर अपने तीनी college रखा just for an example लेकिसे आपने GLC आएस रखा फिरोडिया रखा अब GLC में दो सीट खाली थी पर आज का merit number 3 मतलब जितने बच्छे GLC के लिए apply करेंगे उसमें जो भी आपका score को उसके सबसे merit number हो अब दो ही सीट खाली थी आपका number 3 जिसे एक बाइक है उस पर दो सीट खाली है और आप किसरे number पे खड़े तो आपको तो नहीं मिलेगी, मिल कप सकता है जब उसमें से एक जन ना बैठे, एक जन admission ना ले तो आपको मिल सकता है तो यही चीज़े यहाँ पे भी होती है तो जितने merit number जिस college के लिए आपका कम होगा वहाँ पे chances ज्यादा होगा, दोई सीट खाली थी आपका पहले number है तो फिर चुप-चप जाके आप admission ले लो, यह चीज़े आपको समझ गया, नहीं समझाओ को तो यह जो दोनो वीडियो है इसको आप जरूर देख लीजेगा, पूरी की पूरी जो आपके मनमे questions है, institute level round को लेकर वो solve हो जाएंगे, apart from this, CET से लेक notice release किया था, यह notice को आप कैसे करना, यहाँ पर आपको इस तरी किसे चीजे दिखेगी, यहाँ पर आपको merit list भी दिखेगा, तो यह each and everything will be there on the CAP website also, okay, आपको login करने के बाद यह सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाएगी, and yes, print option form, यह सब चीज़े आपको करनी पड़ेगी, अभी तक, अच्छा, अब एक सवाल जो सबसे बड़ा होता है, बहुत सारे लोगों के मन में आता है, जिन लोग ने admission ले लिया है कही ने कहीं, किसी ने किसी college में, क्या वो अब इस इंसिटीव क्लेवर डाउन में participate कर सकते हैं, answer is yes and no भी, कैसे, कुछ conditions होते हैं, अगर आप चाहते हो, सीधा अग इस round में अगर आपने कहीं admission लिया है तो, but आप वहां पे cancel करके admission, आप उस college में admission कैंसल करके आ सकते हो, और फिर यहां पे admission ले participate कर सकते हो, ठीक है, तो admitted candidate are eligible to participate in institute level round, provided they cancel the admission of round 2, round 2, round 3, समझे, तो अगर आप चाहते हो, कि मेरा admission institute level round में हो, यह बहुत है risky है, I personally call it risky round, क्योंकि आप के पास एक seat थी, अब उस seat को आप छोड़के दुसरे जगे जाना चाहते हैं, जहां पर पता नहीं है, कि seat मिलेगी कि नहीं मिलेगी, आप समझ रहो, यह बहुत ही risky round होता है, बहुत ही सोच समझ के, अपने parents के साथ discuss करके, फिर आप इस round में participate करिएगा, ठ बहुत ही detail में काफी सारे चीजे इसके नहीं लिखी है, हर इक चीज हम नहीं cover कर सकते हैं, एक बार इसको पढ़ लीजेगा, अब जितना आपके लिए काफी है, इतना आपके लिए काफी है, इतना आपके लिए काफी है, and fine, so date, I believe आपको बता है, बहुत जल्दी colleges भी चाल बढ़ना है, lawyer बढ़ना है, advocate बढ़ना है, life में इस रास्ते पर आगे बढ़ना है, तो बहुत जल्दी स्टार्ट में बढ़ना है, fine, so thank you so much, all the best, and इसका बढ़ना दीखेगा, fine, so thank you so much, and all the best, thank you.